Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से इकोनॉमिक entomology के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। अगर आप FCI assistant grade two manager, FCI assistant grade three technical exam की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप food corporation of India FCI assistant grade third exam की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स इनरोल कर सकते हैं। हमारे कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग फेज वन फेज टू का कंप्लीट नोट्स, जो कि आपका प्रिंटेबल ई बुक के फॉर्मेट में होगा। इसको आप प्रिंट कर सकते हो। क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी। आपको फेज़ वन फेज़ टू के लिए मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे इस कोर्स में। यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपको फोर्टीन नाइन नाइन रुपीज़। इस कंप्लीट कोर्स को इनरोल करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, मेरे नंबर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई है। इसके अलावा एफसीआई के एग्जाम्स में agriculture GK प्लेटफॉर्म से मैक्सिमम सिलेक्शन हुए हैं ऑल ओवर इंडिया। यहाँ पर हमने कुछ पिक्स ऐड कर रखी हैं अपने सिलेक्शन की स्टोरीज़ की। अगर आपको इनकी स्टोरीज़ की वीडियोस देखनी है, इनकी सक्सेस स्टोरीज़ देखनी है, तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए। वहाँ पर आपको हमारी जो प्रीवियस क्लासेस हैं और इनकी जो सक्सेस स्टोरी की वीडियो है उनकी लिंक मिल जाएगी। उन वीडियोस को आप देख सकते हो और उनकी स्ट्रेटजीज़ को फॉलो कर सकते हो। agriculture GK प्लेटफॉर्म पे आपको क्वालिटी कंटेंट दिया जा रहा है एफसीआई एग्जाम के लिए अफोर्डेबल प्राइस पे। तो क्वालिटी कंटेंट के लिए, बेस्ट कोचिंग के लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म से इसका कोर्स इनरोल कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और बात कर लेते हैं दोस्तों इकोनॉमिक entomology के बारे में। तो इकोनॉमिक entomology entomology की एक ऐसी फील्ड है जिसके अंतर्गत हम जो है जो बेनिफिशियल और हार्मफुल इंसेक्ट होते हैं उनके बारे में स्टडी करते हैं। और जो बेनिफिशियल और हार्मफुल इंसेक्ट होते हैं ये आपके जो है ह्यूमन और प्लांट्स दोनों में जो है बेनिफिट और हार्मफुल इफेक्ट करते हैं। अगर दोस्तों बात की जाए ऐसे इंसेक्ट जो जो है किसी भी क्रॉप में या किसी भी ह्यूमन बीइंग में हार्म पहुंचाते हैं डायरेक्टली, तो उनको कहते हैं पेस्ट। और ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो इनडायरेक्टली क्रॉप या ह्यूमन बीइंग को हानि पहुंचाते हैं उनको कहते हैं वेक्टर। ये क्या करते हैं, जो वेक्टर होते हैं ये आपके डिजीज़ को स्प्रेड करते हैं एक एनिमल से दूसरे एनिमल में। अगर दोस्तों बात की जाए क्लासिफिकेशन के बारे में, तो जो आपका इकोनॉमिक entomology है इसके अंतर्गत जो पेस्ट आते हैं उनको हम क्लासीफाई कर सकते हैं थ्री टाइप से। पहला आपका आता है insect of no economic importance. इस कैटेगरी में ऐसे इंसेक्ट पेस्ट आते हैं जिनका कोई भी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं होता है, जिनसे ना ह्यूमन या प्लांट को कोई हार्म होती है ना इनसे कोई लाभ होता है। तो ऐसे सारे इंसेक्ट जो है आते हैं आपके इस कैटेगरी के अंतर्गत।
और दोस्तों जो ये टॉपिक है इसके अंतर्गत बेसिकली हमें जो बेनिफिशियल और हार्मफुल इंसेक्ट हैं इनके बारे में स्टडी करनी है। तो मैं आपको इस वीडियो को रिकमेंड कर रहा हूँ, आप इस वीडियो को देख लीजिएगा। इस वीडियो को मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ और इसमें हमने काफ़ी अच्छे से पढ़ाया आप सभी को हार्मफुल और बेनिफिशियल इंसेक्ट के बारे में इनके एग्जाम्पल के साथ। अगर आप इस वीडियो को देख लोगे, बाद में इस क्लास को वॉच करोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा इस टॉपिक के बारे में। तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, इसको वॉच करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इंसेक्ट ऑफ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में। इसमें पहला आपका आता है इंजूरियस इंसेक्ट। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जिनके द्वारा जो है किसी भी प्लांट या एनिमल में या ह्यूमन बीइंग में जो इंजरी काज करते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है लॉस करते हैं, तो ऐसे सारे इंसेक्ट पेस्ट आपके आते हैं इंजूरियस पेस्ट की कैटेगरी में। इसमें पहला आपका आता है दोस्तों pest of cultivated plants, crop pest. ऐसे सभी पेस्ट जो आपके कल्टिवेटेड, जो आपकी क्रॉप कल्टिवेशन की जाती है फील्ड में लगते हैं या जो आपके हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स होती है उनमें लगते हैं, तो ऐसे सभी पेस्ट आपके आते हैं पेस्ट ऑफ कल्टिवेटेड प्लांट्स की कैटेगरी में, जो कि क्रॉप पेस्ट कहलाते हैं आपके। इसके कुछ एग्जाम्पल आपके हैं cotton boll worm, rice stem borer. ऐसे ही जितने भी इंसेक्ट पेस्ट आपके फील्ड क्रॉप में या हॉर्टिकल्चरल क्रॉप में लगते हैं फील्ड पर, वो सभी इस कैटेगरी में आते हैं। दूसरा आपका आता है स्टोरेज पेस्ट। ये ऐसे इंसेक्ट पेस्ट होते हैं जो आपका जब आप क्रॉप को अपनी हार्वेस्ट कर लेते हो, उसको गोडाउन में शिफ्ट करते हो या आप या उस क्रॉप को आप अपने जो उसका प्रोड्यूस होता है उसको आप जो अपने घर में स्टोर करते हो, तो ये स्टोरेज में जो है आपके क्रॉप को डैमेज करते हैं, वहाँ पर ये हार्म पहुँचाते हैं और क्रॉप में लॉसेस करते हैं। तो ऐसे सभी पेस्ट आपके कहलाते हैं स्टोरेज पेस्ट की कैटेगरी में आते हैं और ये आपके जो स्टोर्ड प्रोडक्ट होते हैं उनमें लॉसेस करते हैं। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के अकॉर्डिंग इकोनॉमिक लॉस कॉज करते हैं। इसमें आपका आता है बेसिकली राइस वीवल हो गया, पल्स बीटल हो गया, जितने भी आपके स्टोरेज के पेस्ट होते हैं वो सभी इस कैटेगरी में आते हैं। नेक्स्ट आपका आता है pest attacking cattle and domestic animals. ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो आपके जो है कैटल पे या जो आपके जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं उन पे अटैक करते हैं, वो सभी इस कैटेगरी में आते हैं। जैसे आपका हो गया house fly, flesh fly, flesh and lice. ये क्या करते हैं दोस्तों, बेसिकली जो आपका कैटल होते हैं या जो आपके जो है डोमेस्टिक एनिमल होते हैं इनका खून पी जाते हैं। जैसे आपका जोंक वगैरह हो गई, ये भी जो है पेस्ट की कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा आपका जो है ये जो है जो मांस होता है जानवर का, जो घाव होते हैं उनमें अटैक करते हैं और घाव का मांस को खा लेते हैं। तो ये सभी पेस्ट आपके आते हैं pest attacking cattle and domestic animal की कैटेगरी में। नेक्स्ट आपका आता है household and disease carrying insect.
ये ऐसे इंसेक्ट पेस्ट होते हैं जो आपके घरों में पाए जाते हैं और ये डिजीज़ के कैरियर होते हैं। अगर बात की जाए हाउस होल्ड पेस्ट के बारे में तो इसमें आपका कॉकरोच हो गया, आंट्स हो गया, ये आते हैं। जो आपका कॉकरोच होता है ये आपके जो है कागज़ों में डैमेज करता है, आपकी बुक्स में जो है उनको फाड़ देता है। आंट्स जो आपकी होती हैं ये जो है जो आपका अनाज होता है, ग्रेन होता है, उसको जो है ये हार्म करती हैं, नुकसान पहुंचाती हैं। दूसरा आपका आता है डिजीज़ कैरिंग इंसेक्ट। इसमें आपका मॉस्क्यूटो हुआ, हाउस फ्लाई हुआ, बग बीटल हुआ, फ्लीस हुआ, ये सभी आते हैं। मच्छर आपका हो गया और आपका जो है घरेलू मक्खी हो गई, खटमल हो गया, ये सभी आपके इस कैटेगरी में आते हैं। ये सभी जो है एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में डिजीज़ को ट्रांसफ़र करते हैं। नंबर दो पे आपका आता है बेनिफिशियल इंसेक्ट। इसमें आपका पहला है प्रोडक्टिव इंसेक्ट्स। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जिनके द्वारा हमें कोई ना कोई प्रोड्यूस मिलता है, कोई ना कोई प्रोडक्ट मिलता है और उस प्रोडक्ट्स को हम इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के लिए यूज करते हैं, तो ऐसे इंसेक्ट पेस्ट आपके आते हैं प्रोडक्टिव इंसेक्ट की कैटेगरी में। इसमें पहला आपका आता है सिल्क वॉर्म। सिल्क वॉर्म का जो लॉर्वा होता है इससे जो हमें सिल्क मिलता है और उस सिल्क को जो है हम इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के लिए यूज करते हैं। दूसरा आपका आता है हनी बी। हनी बी जो आपकी होती है ये जो है हनी प्रोवाइड करती हैं। इसके अलावा जो आपका बी वैक्स है और रॉयल जेली है ये प्रोवाइड करती हैं। नेक्स्ट आपका आता है लैक इंसेक्ट। लैक इंसेक्ट से आपका जो है लैक मिलता है, लैक, और लैक का यूज क्या होता है, ये जो है आपका वैनिश हो गया और पॉलिश हो गया, इसके निर्माण में सहायक होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ हनी बी के बारे में। इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको याद रखिएगा। तो जो आपका हनी बी है ये किंगडम एनिमेलिया में आता है। इसका फाइलम होता है आर्थ्रोपोडा, क्लास इंसेक्टा होता है, ऑर्डर होता है Hymenoptera, family Apidae, genus Apis, species mellifera. इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, एपिस मेलीफेरा। इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए जो आपका हनी बी होता है इसके जो है टाइप के बारे में, तो ये आपके तीन टाइप के होते हैं। पहला आपका आता है वर्किंग बी, दूसरा आपका आता है क्वीन, तीसरा आपका होता है ड्रोन। जो आपकी वर्किंग बी होती है ये स्टेराइल फीमेल होती है और इसमें जो है शॉर्ट ओवल एब्डोमेन पाया जाता है, इसके विंग जो है लॉन्ग होते हैं। नेक्स्ट आपका आता है क्वीन। क्वीन आपकी फर्टाइल फीमेल होती है, ये आपकी अंडे देती है और यही जो है जो नई बी होती है उनको प्रोड्यूस करती है। इसका जो है जो एब्डोमेन होता है वो लॉन्ग होता है, ओवल शेप में होता है, इसके विंग जो है छोटे होते हैं और इसके लेग जो है स्पाइडर की तरह होते हैं। नेक्स्ट आपका आता है ड्रोन। ये मेल होता है और इसका एब्डोमेन जो है छोटा होता है, इसके विंग जो है लंबे होते हैं।
अगर बात की जाए दोस्तों क्लासिफिकेशन ऑफ लैक इंसेक्ट के बारे में, तो जो लैक इंसेक्ट होता है ये आपका किंगडम एनिमेलिया में आता है। इसका फाइलम होता है आर्थ्रोपोडा, इसका क्लास है Insecta, order Hymenoptera, family Lanciferidae, genus Laccifer, species Lacca. Scientific name क्या होता है लैक इंसेक्ट का? लैसिफर लैका। इनको आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अब जो है सिल्क वॉर्म के क्लासिफिकेशन के बारे में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। दोस्तों इससे पहला आपका आता है scientific classification of silk worm. इसका किंगडम होता है एनिमेलिया, फाइलम इसका है आर्थ्रोपोडा, क्लास है इंसेक्टा, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा, फैमिली है बॉम्बिचिडी, जीनस इसका होता है बॉम्बिक्स और इसकी स्पीसीज होती है मोराई। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? बॉम्बिक्स मोराई। अगर बात की जाए कुछ इंपॉर्टेंट सिल्क मॉथ की स्पीसीज के बारे में और उनके प्रोड्यूसिंग स्टेट के बारे में और वो किस प्लांट पे पाए जाते हैं और वो किस टाइप का सिल्क प्रोड्यूस करते हैं इसके बारे में, तो इसमें आपके कुल चार टाइप के होते हैं। पहला इसमें दोस्तों आपका आता है बॉम्बिक्स मोराई। इस ये जो है आपका जो मलबरी प्लांट होता है इस पे ये पाया जाता है, इसकी लीव्स को खाता है और ये मलबरी सिल्क को प्रोड्यूस करता है। इसके जो टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट है उनमें आपका कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु आते हैं। नेक्स्ट आपका है एंथेरिया असमेंसिस। ये आपका चंपा प्लांट के लीफ को खाती है और ये मूंगा सिल्क प्रोड्यूस करती है। इसकी जो टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट है उनमें आपका जो है असम हो गया, मेघालय हो गया, नागालैंड हो गया, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर आते हैं। नेक्स्ट आपका है एंथेरिया मिलिटा। ये आपके अर्जुन प्लांट पर सर्वाइव करती है, उसकी लीव्स को खाती है और ये आपका टर्सल सिल्क प्रोड्यूस करती है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा आप। इसके जो टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट है उनमें आपका वेस्ट बंगाल, बिहार और झारखंड आते हैं। नेक्स्ट आपका है अटैकस जिसिनी। ये आपका कैस्टर का जो प्लांट होता है उसके लीव्स को खाती है और ये ईरी सिल्क प्रोड्यूस करती है। इसके जो टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट है उनमें आपका असम, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर आते हैं। तो ये आपका जो है क्लासिफिकेशन है सिल्क वॉर्म का। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगर आप food corporation of India FCI assistant grade two और एफसीआई असिस्टेंट ग्रेड थ्री दोनों के लिए अप्लाई किए हैं तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कम्बो पैक बाई कर सकते हैं। कम्बो पैक का प्राइस पड़ेगा केवल आपको twenty three nine nine rupees. आपको इस पर काफ़ी छूट मिल जाएगी, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे ये आपको मिल जाएगा कोर्स। इसमें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग दोनों एग्जाम के लिए फेज वन फेज टू का कंप्लीट नोट्स मिलेगा जो कि प्रिंटेबल रहेगा। क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी और आपको AG two और AG-3 दोनों के लिए मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे दोनों एग्जाम्स के लिए। यूट्यूब क्लासेस, क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे दोनों एग्जाम्स के लिए, ओल्ड पेपर्स आपको दिए जाएंगे दोनों एग्जाम के, और आपको इंटरव्यू गाइडेंस भी प्रोवाइड किया जाएगा मैनेजर पोस्ट के लिए। ये हमारा श्योर सिलेक्शन बैच है, आप अपने सिलेक्शन को इंश्योर करने के लिए इस कोर्स को एनरोल कर सकते हो। अगर आपको कोई क्वेरी होती है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो या डायरेक्टली agriculture GK ऐप या हमारी वेबसाइट से इस कोर्स को बाई कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में। नेक्स्ट आपका आता है insect useful as drug, food, ornaments. पहला इसमें आपका आता है मेडिसिन। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो आपके मेडिसिनल इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस होते हैं, मेडिसिनली जो है इंपॉर्टेंस होते हैं, वो आपके आते हैं insect pest of medical importance इसके कैटेगरी में। जैसे आपका जो स्टिंग्स होता है हनी बी का, इसको जो है अर्थराइटिस को कंट्रोल करने के लिए इसके रेमेडी के रूप में, इसके उपचार के रूप में यूज करते हैं। दूसरा आपका आता है एंथोरिडिन, ये आपका ब्लिस्टर बीटल से निकलता है और ये आपका हेयर टॉनिक के रूप में यूज किया जाता है। दूसरा आपका जो कैटेगरी है इसमें वो है एज अ फूड। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो आपके एनिमल और ह्यूमन के द्वारा खाए जाते हैं वो सभी इस कैटेगरी में आते हैं। इसमें कुछ आपके ट्रैप प्लांट्स होते हैं, ट्रैप क्रॉप्स कुछ होती हैं, वो ट्रैप क्रॉप्स क्या करती हैं, जो इंसेक्ट होते हैं उनको खा जाते हैं, तो वो भी जो है जो इंसेक्ट होंगे वो भी इस कैटेगरी में आएंगे। जो आपकी ट्रैप क्रॉप्स होती हैं वो भी इस कैटेगरी में आएंगी। अगर बात की जाए एनिमल्स के बारे में तो जो एक्वेटिक इंसेक्ट होते हैं उनको फिश खा जाती हैं। इसके अलावा जो प्लांट्स होते हैं वो आपके जो ट्रैप क्रॉप्स होती हैं वो ट्रैप क्रॉप्स आपकी जो है इंसेक्ट को खा जाती हैं, उनसे जो है न्यूट्रिशन प्राप्त करती हैं, तो वो भी जो है इस कैटेगरी में आती हैं। ट्रैप जो इंसेक्ट होते हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं। नेक्स्ट आपका है ग्रास हॉपर, टर्माइट और प्यूपी ऑफ मॉथ्स। इन सभी को जो है वर्ल्ड में कुछ ऐसे पार्ट है, कोई ऐसे देश है जहाँ पर जो है इनको ह्यूमन जो है कंज्यूम करता है एज अ फूड। जैसे आपका चाइना हो गया, और जो ये आपका ये चाइना हो गया, मलेशिया हो गया, थाईलैंड हो गया, इन सभी कंट्रीज़ में, और कुछ आपकी ब्राज़ील साइड की जो कंट्रीज़ हैं, जो आपका साउथ अमेरिका है जो उसकी कंट्रीज़ हैं, वहाँ के जो ट्राइब्स होते हैं वो जो है आपके ग्रास हॉपर को, टर्माइट्स को और मॉथ के जो प्यूपा होते हैं उनको खा जाते हैं। तो ये सभी इंसेक्ट पेस्ट आपके आते हैं food of human, human sorry food के लिए इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इंसेक्ट पेस्ट की कैटेगरी में। नेक्स्ट आपका आता है ऑर्नामेंट्स एंड एंटरटेनर। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जिनको हम जो है सजावट के रूप में या आपका जो है इंटरटेनमेंट के रूप में यूज करते हैं, वो सभी आते हैं आपके ऑर्नामेंट्स या एंटरटेनर के रूप में। इसमें आपका जो बटरफ्लाई होता है उसको आर्टिस्ट उसका जो कलर होता है उसको कॉपी करता है डिज़ाइन बनाने के लिए। दूसरा इसमें आपका आता है बीटल्स।
बीटल्स वार्म का जो है नेकलेस के रूप में यूज किया जाता है कुछ जगहों पर, जो आदिवासी लोग होते हैं, जो ट्राइब्स होते हैं, वो यूज करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है insect collection is a hobby. कुछ लोगों का जो है हॉबी होता है कि वो जो है कलेक्ट करते हैं इंसेक्ट को, तो ये इस तरह से जो है ये सभी इसके कैटेगरी में आते हैं। नेक्स्ट आपका आता है साइंटिफिक रिसर्च। कुछ इंसेक्ट पेस्ट ऐसे होते हैं जो आपके जो है साइंटिफिक रिसर्च जो है आपका जो रिसर्च होता है उसमें यूज किए जाते हैं। ये पहला आपका आता है ड्रोसोफिला, दूसरा आपका आता है मॉस्किटो। इनको जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग के लिए और टॉक्सिकोलॉजिकल स्टडी के लिए यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में। नेक्स्ट आपका आता है हेल्पफुल इंसेक्ट। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो जो है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्रॉप को या ह्यूमन बीइंग को हेल्प पहुंचाते हैं या इन्वायरमेंट को क्लीन करने में हेल्प पहुंचाते हैं, तो वो सभी आते हैं आपकी जो है हेल्पफुल इंसेक्ट की कैटेगरी में। इसमें पहला आपका आता है पैरासिटॉइड। ये आपके काफ़ी छोटे इंसेक्ट होते हैं जो आपका होस्ट होता है, होस्ट होता है इंसेक्ट, उसके ऊपर ये सर्वाइव करते हैं, उसी से ये फूड पाते हैं और उसी पे ये जो है अपना लाइफ स्पेंड करते हैं और अंत में उसको किल कर देते हैं। तो इस तरह से ये जो है होस्ट को किल करके हेल्पफुल इंसेक्ट की कैटेगरी में आ जाते हैं। इनमें आपका आता है एक लार्वल और प्यूपल पैरासिटॉइड्स। नेक्स्ट आपका है प्रीडेटर्स। ये आपके लार्ज होते हैं इंसेक्ट और ये क्या करते हैं, जो छोटे इंसेक्ट होते हैं जो हार्मफुल होते हैं क्रॉप के लिए, उनको खा जाते हैं। इस तरीके से ये जो है बायो कंट्रोल एजेंट के रूप में यूज किए जाते हैं आईपीएम प्रैक्टिसेस में। इनमें आपका आता है कॉक्सिनेलिड प्रेइंग मैंटिड्स। नेक्स्ट आपका है पॉलिनेटर्स। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो आपके पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं वो आपके इस कैटेगरी में आते हैं। जैसे आपका हाउस फ्लाई हो गया, ये आपका जो मैंगो क्रॉप होती है उसमें पॉलिनेशन करती है। नेक्स्ट आपका है जो हनी बी होती है, ये आपकी जो है सनफ्लावर क्रॉप में करती है पॉलिनेशन। और पॉलिनेशन की ऐसी प्रोसेस जो आपका इंसेक्ट के द्वारा होती है उसको कहते हैं इंटेमोफिली। नेक्स्ट आपका आता है वीड किलर्स। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो आपके वीड को किल करते हैं, उनको खा जाते हैं, वो सभी आते हैं वीड किलर्स की कैटेगरी में। इसमें पहला आपका आता है पार्थेनियम बीटल। ये आपकी जो है पार्थेनियम जो वीड होता है इसको खा जाती है। नेक्स्ट आपका है कोचिनियल इंसेक्ट। ये आपका जो है ओपुंसिया प्लांट को जो होता है वीड, इसको खा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में। नेक्स्ट आपका आता है सॉइल बिल्डर्स। ऐसे इंसेक्ट पेस्ट जो आपके सॉइल में रहते हैं और सॉइल में जो है ये क्या करते हैं, सॉइल में बनाते हैं बनाते हैं जो है टनल, सॉइल में बनाते हैं सुरंग, और सॉइल में जो है एरेशन को इम्प्रूव करते हैं, सॉइल को करते हैं फर्टाइल। तो ये सभी आते हैं आपके सॉइल बिल्डर्स की कैटेगरी में। इसमें आपका जो है आंट्स हो गया, बीटल्स हो गया, लर्वा ऑफ कटवर्म हो गया, क्रिकेट्स हो गया, ये सभी आते हैं। और जब ये, जब इनकी हो जाती है डेथ, तो डेथ होने के बाद जो है ये मैन्योर के रूप में हो जाते हैं कन्वर्ट। तो इस तरीके से ये जो है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस रखते हैं। नेक्स्ट आपका आता है स्केवेंजर्स। स्केवेंजर्स ऐसे इंसेक्ट पेस्ट होते हैं जो जो है आपके जो मरे हुए मृत जो आपके पदार्थ होते हैं, सड़े गले आपके पदार्थ होते हैं, उन पे ये सर्वाइव करते हैं, उनको खा जाते हैं और ये आपके इन्वायरमेंट को क्लीन करते हैं। तो ये सभी आपके आते हैं स्केवेंजर की कैटेगरी में। इसमें आपका आता है कैरियन बीटल, रो बीटल। ये सभी जो है आपके डेड एनिमल्स पर फीडिंग करते हैं और प्लांट्स पर फीडिंग करते हैं और इन्वायरमेंट को क्लीन करते हैं। तो ये भी आपके इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंस हैं। नेक्स्ट आपका आता है household and disease carrying insect. इसमें कुछ पेस्ट ऐसे होते हैं जो जो है ह्यूमन बीइंग को उनके घरों में रहते हैं और उनके घर में रह करके हार्म पहुंचाते हैं। जैसे फर्नीचर हुआ, वूल हुआ, पेपर हुआ, इनको हार्म पहुंचाते हैं। तो इनमें आपका हो गया cockroach, furniture beetle, silver fish, ये सभी आते हैं इस कैटेगरी में। नेक्स्ट आपका होता है कुछ ऐसे होते हैं पेस्ट जो आपके जो है आ, किसी ह्यूमन को काट लेते हैं, पेनफुल बाइट पैदा करते हैं और आपके जो है आप वेनम जो उनका जहर होता है वो इंसेक्ट के अंदर इंजेक्ट कर देते हैं, सॉरी ह्यूमन के अंदर कर देते हैं इंजेक्ट, और फिर ह्यूमन को काफ़ी प्रॉब्लम होती है, काफ़ी दर्द होता है। तो ये सभी आते हैं इस कैटेगरी में। इसमें आपका वैस हो गया, बीस स्टिंग्स हो गया, ये सभी आते हैं। हेरी कैटरपिलर जो आपका होता है ये भी होता है पॉइजनस, इसके हेयर जो होते हैं पॉइजनस होते हैं। मॉस्क्यूटो बग बग की बाइट होती है। और इसके अलावा जो आपका जो मॉस्क्यूटो होता है, जो बग बाइट होता है, ये सभी जो है ह्यूमन का खून चूसते हैं और ये काट लेते हैं, अपना जो डिजीज़ होता है उसको जो है ट्रांसफ़र करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है डिजीज़ काजिंग, जिसमें आपका मॉस्क्यूटो होता है, जिससे मलेरिया हो गया, फाइलेरिस हो गया, डेंगू फीवर हो गया, ये सभी काज करता है मॉस्क्यूटो। अगर बात की जाए हाउस फ्लाई के बारे में तो ये टाइफाइड, कॉलेरा, लेप्रोसी, एंथ्रेक्स जैसे डिजीज़ काज करती है ह्यूमन और एनिमल्स में।
दोस्तों, अगर आप Food Corporation of India FCI assistant grade two manager के लिए केवल अप्लाई किए हो, आप इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, इस एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो, तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इस एग्ज़ाम के लिए कंप्लीट कोर्स इनरोल कर सकते हैं। हमारे कोर्स में आपको मिलेगा सिलेबस के according complete notes, YouTube classes, class notes. जो हम नोट्स प्रोवाइड करेंगे वो आपका फेज वन फेज टू दोनों का रहेगा। प्रीवियस ईयर पेपर आपको दिए जाएंगे, मॉक टेस्ट आपको दिए जाएंगे फेज वन फेज टू के लिए, क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी और आपको फ्री इंटरव्यू गाइडेंस दिया जाएगा। इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपको फिफ्टीन नाइन नाइन रुपीज़। इस कोर्स को इनरोल करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप agriculture GK ऐप या हमारी वेबसाइट से इस कोर्स को इनरोल कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको एफसीआई एग्जाम के लिए और जो भी एग्जाम्स होते हैं agriculture के सभी एग्जाम के प्रिपरेशन की क्लासेस और एग्जाम ओरिएंटेड वीडियोस प्रोवाइड की जाती हैं। इसके अलावा आप अधिक जानकारी के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो या agriculture GK ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। हमारे ऐप पे आपको बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे अफोर्डेबल प्राइस पे और आपको बहुत सारा फ्री नोट्स मिल जाएगा। उस नोट्स को आप ले सकते हो और उसको आप पढ़ सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट ऐप पे। तो आप हमारे ऐप को इंस्टॉल करिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए। Thank you so much, all the best.